हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सबी लोग स्वागत है आपका हमारे चानल सक्सेस मंच में आज मैं आपके सामने फिर से यूपी पीएसी या यूपीएसी मीन्स के लिए जी एस पेपर वन का पॉइंट नंबर 9 लेकर आई हूं पॉइंट नंबर 8 पहले ही कंप्लीट हो चुका है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है आप वहां जाके उसे देख सकते हैं आज हम पॉइंट नंबर 9 करेंगे जिसका हमारा टॉपिक होगा सामाजिक शशक्ति करन सांप्रदाइक्ता छेत्रवाद और धर्न निर्पेक्षता हम एक टॉपिक को लेक कर सकते हैं तो जो व्यूवर्स पहली बार में चैनल को देख रहे हैं प्लीज में चैनल को लाइक कर लीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए बैल आइकन दबाना मत बूलिएगा जिससे आपको मेरी जो भी लेटिस्ट वीडियो यूट्योब पे है तो जादा टाइम ना वेस्ट करती है क्योंकि हमें टॉपिक जल से जन कम्प्लीट करना है पॉइंट नमबर सिक सेवन एट कम्प्लीट हो चुका है हम नाइन करेंगे और नाइन भी जल्दी से जल्दी आज में शेशक्ति करन खतम कर दूँग यहां पर सोशल एन्पाव लोगों ने यह तीन सब टॉपिक्स दिवाइड किये हैं सबसे पहले हम देखेंगे समाजिक शशक्तिकरन होता क्या है सोशल एंपावर्मेंट का मिनिंग क्या होता है इसके कौन-कौन से घटक है मतलब कि ऐसी कौन सी चीजे हैं जिससे यह पता चलता है कि सोशल एंपावर से सोशल एंपावर्मेंट को बढ़ावा दिया जा सकता है या सरकार दे रही है इसमें दोनों आ सकता है आप इसको जैसे कोशन आएगा उसके अपने हिसाब से लिख सकते हैं तो चलिए आगे देखते हैं चलिए हम बात करते हैं सामाजिक शशक्तिकरन का क्या आर्थ होता ह है इसके बारे में तो यहां पर देख सकते हैं जैसे कि आपके स्क्रीन पर आ रहा है सामाज में सामाजिक सेक्षिक राजनीतिक आर्थिक एवं बिभिन प्रकार के अफसरों से वंचित समुदायों की सामाजिक सेक्षिक राजनीतिक वह आर्थिक शक्ति में व्रिधी करना ह और उनको स्वेंपर विश्वास में बढ़ोत्री करना मतलब कि जो भी एक particular person या particular एक छेत्र या particular area जिसकी हम बात करें अगर वो समाज में पिछड़ा हुआ है तो उसको जिस हिसाब से वो पिछड़ा है चाहे वो समाजिक रूप से पिछड़ा है सेक्शिक रूप से पिछड पिछड़े पन को दूर करके उसकी जो भी पिछड़ी हुए एरिया है उसका उसमें बढ़नागी करना ही सप्धिक शक्षिक करन आपने महिला शक्षिक करन के बारे में तो बहुत सुना हो ऊपकिन प्रतिकुलर महिलाओं के पास हो वो उसे अपनी कलशर को बचाना चाहता हो ठो इसे साब से जो भी एरियाज होते हैं उनको बचाना उनको सुरक्षित रखना उनकी शक्ति में व्रिधी करना ही सामाज 你ंत्हें करन कहलाता है तो यहां आपको इचे समझ में आचका। अगर मैं इसे दूसरे ही शब्दों में इसकी परिभाशा देना चाहूं तो हम यहां कह सकते हैं कि समाज के कमजोर वर्ग के लोगों को आधारभूत अफसर उपलब्द कराने की प्रिक्रिया को समाजिक शशक्तिकरण कहा जाता है अगर इसमें भारत के हम संदर्ब में देखें तो जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि महिलाओं अनुसूची जातियों जन जातियों और पिछला वर्ग कई जो धार्मिक संप्रदाय होते हैं तित्य लिंग दो थर्ड जैंडर होता है और आधी इन में समलित किये जाते हैं जिन मिखिल जुलकार आगे बढ़ने की हिंमत है ताकत है तो इस बिश्वास में बढ़हत्री करणा ही समाजिक स्षख yolk होती करन कहलाता है तो जो आम आदमी है वो डायेकली और इंडायेकली भी आदि इंडिया में भागी तो आप मेंस लिखने जा रहे हो इतना तो आप अपने शब्दों में यह चीज़े लिख सकते हो गे तो चलिए हम आगे बात करेंगे इसमें किस समाजिक शशक्तिकरन की कौन कौन से घटक है मतलग कि समाजिक शशक्तिकरन हो रहा है एक पर्टिकुलर छेत्र में तो उस जो कैसे पता चलेगा यह पर्टिकुलर पर्सन में सशक्तिकरन हो रहा है वो कैसे पता चलेगा जहां हम महिला शशक्तिकरन की बात करते हैं तो ये कैसे सहायक हो सकता है, कैसे हम जाने कि ये शशक्तिकरण अपने सही दिशा में कारगर है तो इसके लिए हम आप पहला point है कि अगर उस particular person particular छेत्रिया area वो निर्ने लेनी की शमता उसमें विक्सित हो रही है तो शशक्तिकरण हो रहा है नेक्स्ट सूचना और संसाधनों तक पहुँच अगर उसकी पर्सन की पर्टिकुलर सूचना और संसाधनों तक पहुँच है तो इस दिशा में वो कारगर कदम उठा सकता है वो उचित निर्नय ले सकता है तो इससे सम्झाजिक शशक्तिकरण की दिशा में महतपूर्ण कदम होगा ये थर्ड हम इसमें बात करेंगे सामुहिक निर्ने प्रक्रिया में भाग लेना मतलब कि सामुहिक अगर निर्ने प्रक्रिया हो रही है कहीं तो उसमें भाग ले अपनी बात रख पाने कि उसके अंदर शमता हो कि मैं क्या कहना चाहता हूं सामने वाला उसकी बात सुने और वो अपनी बात समझा सके तो ये भी समाजिक शशक्तिकरन का ही एक हिस्सा है नेक्स तम बात करेंगे विकल्पों का बहुतायत होना मतलब कि बहुत सारे उसके पास विकल्प हों कि इस दिशा में नहीं तो इस दिशा में मैं काम कर सकता हूँ अगर ये रास्ता बंद हो गया तो नहीं दूसरे और भी ऑप्शन्स है जिसके द्वारा में अपनी शशक्तिकरन को बढ़ा सकता हूँ तो यहां पर ये पॉइंट लिख सकते हैं नेक्स तम बात करेंगे परिवर्तन के लिए सकारात्मक सोच रखना मेंस कि अगर कोई छेत्रवाद में परिवर्तन हो रहा है छेत्र में या कोई एरिया में किसी चीज़ का परिवर्तन राजनैतिक रूप से कोई परिवर्तन हो रहा है आर्थिक रूप से कोई परिवर्तन हो रहा है साथ में जो भी हमारा एरिया है उसमें भी एक पर्टिकुलर ग्रोथ नहीं देखी जा सकती है नेक्स बात करेंगे शीखने की शमता यहाँ पर तो अकेले रहके यह स्वें के साथ या फिर समू के विकास के लिए सीखने की शमता का होना समाजिक शशक्ति करन का ही एक भाग है अगर वो अपने लिए अपने आर्थिक रूप से मजबूत होने के लिए और यह समू के विकास के लिए पर्टिकुलर एरिया के विकास के लिए अगर सीखने की शमता का उसके अंदर जजबा है तो समाजिक रू रखना कि दूसरा उसकी बात को समझ जाए उसकी सोच में अपने हिसाफ से परिवत्तन लाया जा सके तो यह समाजिक श्यशक्ति करन के अंतरगत आएगा इसमें नेक्स पॉइंट है विकास में भागीदारी यहाँ पर होता है कि जो भी समाज में विकास हो रहा है चाहे वो किसी भी माध्यम से हो चकता है जैसे मैं यहाँ पर सम आप लोग को जो भी मेरी वीडियो देख रहा है वो कुछ न कुछ एक परसेंट ही सही मेरी भागीद कि आप लोग को अपनी बात रख सक रही हूं और आप वीडियो देख रहे हैं तो कुछ तो है कि मैं अपनी भागीदारी दे रही हूं यहाँ पर तो समाज की विकास में भागीदारी और पडिवर्तन की प्रिक्रिया में सतत भागीदारी यहाँ पर सामिल होगी समाजिक शक्तिकरन का ही घटक माना जाएगा और जो भी दूसरों की सोच में परिवर्तन है वो ऐसे नहीं कि नॉमली लोकतांत्रिक तरीके से जो तरीका सही हो उसके हिसाब से लोगों की सोच में परिवर्तन लाना इसका एक में घटक होगा तो अगर ये जो घटक है इनका हम विशलेशन करें तो इसके अधार पर हम कह सकते हैं कि समाज एक शशक्तिकरन हो रहा है या अगर ये प्रकरिया एक पर्टिकुलर पर्सन में या समाज में देखी जा रही है तो उसका शशक्तिकरन हो रहा है तो इन सब सशक्ति करण के लिए ये सब शम्ता लाने के लिए एक पर्टिकुलर इंसान में ऐसे बहुत सारे तत्व होते हैं जिनसे कमजोरी जो वर्ग होते हैं उनको सशक्त बनाकर विकास की मुख्यधारा में इने शामिल किया जा सकता है तो ये कौन-कौन से तत्व हैं पहले हम उनकी बात कर लेते हैं तो शमाजी शशक्ति करण के लिए तत्व हैं मैंने फोर मोस्ट इंपॉर्टन तत्व की बात किया वाकि और भी आप इसमें डाल सकते हैं जो भी आपको लगे जैसे मैंने घटक बता हैं उसी के इसाप से आप यहां पर इसे यूज कर सकते हैं तो सबसे पहला इसमें शशक्ति करण के मुख्य तत्व होंगे कि अगर किसी समाज को ग्रोथ करना है अगर किसी समाज में empowerment लेकर आनी है तो उसको यह तत्व तो mainly contribute करने पड़ेंगे तो देखती है पहला point है इसमें सूचनाओं तक पहुच तो सूचना जो होती है वो शक्ति का सूचक होती है अगर उसके बारे में उसे पर्टिकुलर एरिया जो काम वो करना चाहता है उसके बारे में उसे सूचना होगी तो अगर उसे जदा से जदा सूचना वो grabs करेगा तो वो अपने आपको empower कर पाएगा अगर हम दूसरी और बात करें तो प्रसांगिक और समाजिक तथा आसानी से समझ में आने वाली सूचना जो होती है उनके आभाव में निर्धन लोगों के प्रभावी कारवाही जो करपाना असंभव होता है मतलब कि जो भी अगर माली जे कोई सुविधा होती है तो वो किसी निर्धन के लिए पर्टिकुलर कोई स्कीम चलाएगी अगर उसके बारे में उस आदमी को सूचना ही नहीं है तो वो उसके लिए आवाज नहीं उठा पाएगा और उसका पूरा पूरा जो लाब है वो नहीं उठा पाएगा तो इससे उसका एंपावर्मेंट रुख जाएगा इसमें सूचना केवल यही होता है कि सरिफ नियूस पेपर से और उससे सूचना प्राप्त करना नहीं होता बलकि इसमें सामूहिक विमर्ष होता है कविता पाथ होती है किवधनती होती है वाद विवाद होता है नुक करनाटक रेडियो कारिकरम इंटरनेट टेलिवीजन आ सूचना के अधिकार्टर्थी सम्बंधित कारिक्रम है जो कानून आया है और प्रेसकी स्वतंता विशेश कर जो स्थानिय भाशा में प्रेसकी स्वतंता है वो बहुत ही कारगर सिद्ध हुई है नागरीकों के शशक्ती करण के लिए ऐसी परीसपियां इसने पैदा की हैं जि को के लिए तो सूचना का जो पहुँच है सूचना तक ये शोशल एंपावर्मेंट में बहुत ही महत्पुन भूमिका अदा करता है नेक्स इस में पॉइंट है समावेशन और भागीदारी समावेशन का मतलब होता है कि शशक्तिकरन का केंद्र कौन-कौन सा है मतलब कि शशक्तिकरन में कौन-कौन शामिल है भागीदारी इनी लोगों को शामिल करने के तोर तरीके तथा उसकी भूमिका से सम्बंदित होती है हम यहां बात करते हैं कि सीमित सार्जनिक संसादन और इस्थान ये जानकारियों और प्रात्मिक्ताओं पर आधारित होती है इसके लिए आवशक है कि वंचित और पारंपरिक रूप से बहिस्कृत अन्य वर्गों को प्रात्थ मिक्ता निर्धारन और निर्ने निर्मार पकडिया में सम्मिलित किया जा सके मीज की यहाँ जो समाजिक रूप से वंचित वर्ग हैं आर्थिक रूप से वंचित वर्ग हैं उनको मेंली पहले यहाँ शामिल किया जा सके समावेशन में और उनकी भागीदारी सुनिश्चित की जा सके कि उनको किसी यह पर्टिकुलर योजना का पर्टिकुलर सेवा का ला से सदस्ची चुनकर भेजे जाते उस रूप में हो सकता है राजनीतिक चुने हुए प्रजन प्रतिनिधियों के रूप में हो सकता है सूचना अधारित जिसमें माध्यमों द्वारा आकड़े जुटाए जाते हैं और इस्थानी स्थर पर रिपोर्ट दी जाती उसके इसाप से हो सकता है प्रतिशपर्धी पाजार तंत्र आधारित जैसे है कई प्रतिबंधों को हटा के लोगों को ये विकल्प ये सोतन्तरता देना कि वे इच्छानुसर कुछ उत्पादित कर सकें या विक्रे कर सकें और सेवाओं का मूल्य प्राप्त कर सकें तो इस टाइप से भागिदारी सुनिश्चित की जा सकती है शोशल एंपावर्मेंट के अंतरगत नेक्स्ट हम बात करेंगे जवाब देही जवाब देही मितलब उत्तर रायत्व जो होता है अकांटिबिल्टी इसमें होता है कि सरकारी करमचारी या निजी जो रोजगार प्रदाता है या सेवा प्रदाता को उनकी नीती कारियों धनके उपियोग के संदर में ये जवाब देही तै करने से संबंदित होता है मतलब कि जो व्यापक रूप से हमारे देश में भ्रस्राचार फैला हुआ है नेजी मुनाफ़े के लिए सरकारी पदों का दुर्पियोग हो रहा है सबसे ज़्यादा कमजोर तपके के अधिकारी होते है कमजोर तपके के जो लोग होते हैं सिवां का लाव अधिक से अधिक नहीं उठा पा रहे है तो जवाब देही जो तै होती है उसकी तीन तंत्र होते है राजनेतिक, प्रशाशनिक और सार्वजनिक राजनेतिक दलों और प्रतिनिदियों को राजनीती जवाब देही में व्रिधित चुनावों से तै होती है प्रशाशनिक जवाब देही सरकारी संगठोनों की आंत्रिक जवाब देही संरचना से तै होती है जो चहतिक या आंत्रिक या फिर परसपारिक दोनों हो सकती है और सार्वजनिक ततर समाजिक जवाब देही तंत्र होता है वो सरकारी संस्थाओं को नागरिकों के प्रती उत्तरदाइद बनाता है मेन इसमें जवाब देही की हम बात करें तो जो भी एक department होता है इन सब चीजों की अगर वो आम जनता को जवाब दे ही सुनिश्चित करना समाजिक शशक्ती करन के छेतर में बहुत ही इंपोर्टन है अगर कोई particular area particular चेतर या particular देश सुनिश्चित करना चाता है social empowerment अपने देश में तो वो जवाब दे ही को एक main criteria मानेगा कि अगर उस देश में जवाब दे ही नहीं हुई तो फिर उस देश में हम social empowerment को बिलकुल भी यह नहीं कह सकते कि social empowerment उस देश का हो रहा है क्योंकि एक particular जो संस्थान है अपने संस्था के बारे में कुछ नहीं बताएगा तो लोगों को उसके बारे में जानकारी प्राप्त नही हो सकती नेक्स नम बात करेंगे इस्थानिय संगठन की शमता उसका fourth point है स्थानिय संगठन की शमता तो संबंध वेक्तियों के साथ मिलकर संगठन रूप में सामुदाइक हितों के लिए संसाधन जुठाने से सामर्थ है मतलब कि अधिकांश जो सामान्य व्यवस्था तक प और मुड़ जाते हैं यह जन संस्थाइं जो होती है वह आपचारिक होती है जैसे कि आपस में एक दूसरे को चावल या पैसे उधार देने वाली महिलाओं का समुग हो सकता है इसके लिए कानूनी पंजीकरन की कोई बातिता नहीं होती है नॉमल एक संगठन टाइप में हो करते हैं इससे लोगों में एक अपने अंदर विश्वास भी बढ़ता है और उनके अंदर जो आर्थिक रूप से पिछड़ा पन है उसमें भी कमी आती है तो यहां एक में पॉइंट यहां पर हम डाल सकते हैं कि अगर स्थानी संगठन की जो शमता है वह अधिकादिक होग और इसके में एलिमेंट्स कौन-कौन से हैं जिसके बारे में हम देखा कि इसके आधार पर समाजिक शशक्तिकरन को सुनिशित किया जा सकता है तो आपको आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट बोक्स में जरूर बताईगे को मेरे बहुत सारे कमेंट ऐसे आरहे हैं जिसके मु सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और ज्याद से ज्यादा शेयर कीजिए थेंक्यू थेंक्स फॉर वाचिंग